नमस्कार guys, good morning. Bullish bull master में आपका स्वागत है। इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है, इंडिया को काफ़ी नुकसान हुआ है। रतन टाटा जी जो भारत के सबसे बड़े बिजनेसमैन थे वो नहीं रहे और उनके कारण मार्केट में कुछ इफेक्ट पड़ भी सकता है। और टाटा के स्टॉक्स पे थोड़ा नज़र बना के रखिएगा। नौ बजे मैं आपके साथ लाइव भी हूँ। इंडिया को, कंट्री को गाइस काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ है क्योंकि वो उनका बिजनेस जो था वर्ल्ड में फैला हुआ था, ठीक है ना। बहुत मेहनती इंसान थे एंड भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। सो गाइस बात करते हैं सबसे पहले ग्लोबल मार्केट की और D I F I data की बात करेंगे और उसी के साथ साथ मार्केट कहाँ पे प्लान कर सकते हैं अभी नौ बजे जब मार्केट ओपन होगा तो। ओके गाइस, तो D I F I data के अंदर डी आई अगेन बाइंग करके गए, एवरी डे बाइंग करके जा रहे हैं और एफ आई आई यहाँ पे अगेन सेलिंग करके जा रहे हैं। चार हज़ार पाँच सौ करोड़ की एफ आई की सेलिंग है, डी आई की तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ की बाइंग है। दोनों को प्लस माइनस करता हूँ तो थाउजेंड पॉइंट नेगेटिविटी रहती है। तो बात करते हैं ग्लोबल मार्केट की। तो ग्लोबल मार्केट के अंदर डाउ जोन्स एक साइडवेज नेगेटिव चल रहा है और यूएस मार्केट प्लस में क्लोज हुआ, यूरोपियन मार्केट भी बुलिश क्लोज हुआ और गिफ्ट निफ्टी अभी पच्चीस हज़ार दो सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है, मतलब सवा सौ पॉइंट के आसपास बुलिश दिखा रहा है। बात करते हैं निफ्टी की। तो निफ्टी अपना गाइज, जब मैंने कल वीडियो बनाया था आपके लिए एडवांस वीडियो, तब आपको एक चीज़ बताई थी कि भाई थोड़ा सा डाटा नेगेटिव है, बट एक चीज़ मैंने आपको और बताई थी वीडियो के अंदर कि मैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर आज बी टी एस टी को अवॉइड करूंगा, क्योंकि मिड कैप निफ्टी यहाँ पे सौ पॉइंट देखो प्लस में दिख रहा है, फिर निफ्टी सौ पॉइंट प्लस में दिख रहा है, लेकिन यार निफ्टी बैंक निफ्टी साइडवेज है। तो मैंने बी टी एस टी को पूरा निफ्टी बैंक निफ्टी में अवॉइड कर दिया था, मैंने सिर्फ स्टॉक के अंदर बी टी एस टी का प्लान किया था। तो यहाँ पे मार्केट में गिफ्ट निफ्टी यहाँ पे अभी आपको दिखाई दे रहा होगा पच्चीस हज़ार दो सौ के आसपास, मतलब गिफ्ट निफ्टी अपना यहाँ पे, मतलब मैक्सिमम गिफ्ट निफ्टी और अपना निफ्टी आसपास में ओपन होता है। या तो ये गिफ्ट निफ्टी डाउन आए या फिर अपना निफ्टी वापस गैप अप ओपन हो। वैसे तो मार्केट जब भी यहाँ पे ओपन होता है अपना निफ्टी गैप अप ही ओपन होता है, गैप अप ही ओपन होता है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, पच्चीस हज़ार के डाउन था कल जब मैंने आपको मैसेज किया था, पच्चीस हज़ार के डाउन था यहाँ पे कि भाई कमज़ोर है और मार्केट यहाँ ओपन होगा, लेकिन लास्ट वाली कैंडल ने गेम चेंज कर दिया। लास्ट एक सेकेंड, मतलब लास्ट आप दस सेकेंड कह सकते हो, बीस सेकेंड कह सकते हो, तुरंत कैंडल यहाँ से सीधा यहाँ पे आके क्लोज हो गई, मतलब पच्चीस हज़ार के ऊपर आ चुके हैं। पच्चीस हज़ार के नीचे थे तो अपन बेरिश थे, पच्चीस हज़ार के ऊपर हैं तो वापस बुलिश आ गए हैं। तो मार्केट अभी आपका जो न्यूज़ के इफेक्ट के कारण मार्केट चाहे तो गैप डाउन भी हो सकता है क्योंकि बहुत बिगेस्ट न्यूज़ है, और या फिर market sideways gap up open होने के बाद तुरंत नीचे भी आ सकता है। और इंपॉर्टेंट बात यह कि गाइस टाटा के स्टॉक्स पे थोड़ा ध्यान रखना, जो भी टाटा के स्टॉक्स हैं, नौ बजे मैं आपके साथ लाइव आऊँगा, वीडियो को लाइक कर देना और comment में रतन टाटा जी के लिए भगवान उनकी आत्मा को शांति ज़रूर दे ये ज़रूर लिखना, ठीक है ना।
ओके गाइस, एंड अब बात करते हैं टेलीग्राम चैनल की। टेलीग्राम पे भी मैंने हर एक चीज़ की अपडेट कर दी है। कल वीडियोस बनाया था, कल हमने ट्रेड्स भी प्लान किए थे, लेवल्स भेजे थे, Nifty, bank Nifty, crude oil के, सबके, गोल्ड के, बिटकॉइन के, सबके लेवल्स भेजे थे, ट्रेड प्लान किए थे, हर एक चीज़ का हमने ट्रेड किया था। यहाँ पे जब मार्केट अप गया था तो बोला भी था कि दस बजे तक वेट कर लो, मार्केट दस बजे के बाद फायर करेगा। तो ये सारी चीज़ें हमने टेलीग्राम पे बताई थी, आपको सपोर्ट हुआ, educational सपोर्ट होता है यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे ये अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक है, bullish bull master Telegram channel, आप डिस्क्रिप्शन से ही ज्वाइन कर सकते हो, सर्च करके ज्वाइन नहीं कर सकते। ओके, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा और वीडियो को गाइस लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बात करते हैं NIFTY की कि हमें प्लान क्या करना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पावरफुल रेजिस्टेंस है गाइस पच्चीस हज़ार दो सौ का। मैक्सिमम मार्केट कितना भाग सकता है? मैक्सिमम गाइस मार्केट तीन सौ पॉइंट, साढ़े साढ़े तीन सौ पॉइंट भाग सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि मार्केट अपना ज़्यादा से ज़्यादा अगर अप जाएगा तो टू हंड्रेड ई एम ए तक जा सकता है और उसके बीच में ये दो पावरफुल रेंज रहेगी। अब मैं बात करता हूँ गाइस, अगर मार्केट यहाँ से गिरता है, मार्केट देखो ओपन होते ही अगर गैप अप हो गया तो तुरंत रिवर्सल हो सकता है। उसका रीज़न एक है, जो इंडिया के जो भी जो मैंने आपको न्यूज़ बिग ब्रेकिंग न्यूज़ सुनाई थी, उसका असर हो सकता है मार्केट के ऊपर। तो हो सकता है गाइस मार्केट एक बार डाउन आ जाए एक बार के लिए और थोड़ा बेरिश हो जाए मार्केट। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेंगे। अप साइड के लिए भी सिंपल लेवल्स है, ठीक है, और डाउन साइड के लिए भी आ, सिंपल लेवल्स है। ओके, ये तीन लेवल्स है, डाउन साइड के लिए, अप साइड के लिए भी तीन लेवल्स है। अगर मार्केट यहाँ से अप जाएगा, हमें अप साइड प्लान करना है, अगर रिवर्सल होगा तो अपन इन्हीं ले, लेवल्स पर ट्रेड करेंगे। कोई भी ऐसे लेवल्स गाइस, ऐसे लेवल्स नहीं है कि मार्केट साइडवेज है, ये है वो है, ठीक है ना। यहाँ से अगर ऊपर जाएगा तो अपन अप साइड के लिए जाएंगे, पहला टारगेट, सेकंड टारगेट। यहाँ पे डबल टॉप भी बनेगा तो यहाँ पे अपन डरेंगे, रिवर्सल के लिए भी प्लान करेंगे, यहाँ से भी रिवर्सल के लिए प्लान करेंगे। तो यहाँ पे ना गाइस दोनों चांस रहेंगे, आज रिवर्सल वालों का भी मौका है और ब्रेकआउट वालों के लिए भी मौका है। और साथ ही साथ गाइस NIFTY की एक्सपायरी है तो हो सकता है आज आपको बिग फायर देखने को मिल जाए, ठीक है ना। और नेगेटिव न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ है पूरे इंडिया के ऊपर, तो हो सकता है गाइस मार्केट एक नेगेटिव भी ओपनिंग करवा सकता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बात करूंगा BANKNIFTY की। BANKNIFTY के अंदर गाइस इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट जो होता है, कल भी वीडियोस में बताया कि भाई इक्यावन हज़ार का एक जब तक सपोर्ट नहीं टूटेगा हम गैप डाउन के लिए जा नहीं सकते, इसलिए इसीलिए बीटीएसटी को फुल्ली अवॉइड किया। तो गाइस यहाँ पे पावरफुल बाइंग नज़र आ रही है, तो यहाँ पे अगेन मार्केट अगेन यहीं पे वापस ओपन हो सकता है। इक्यावन हज़ार के पास क्लोज हुआ है, वापस कल की रेंज में क्लोज ओपन हो सकता है, इक्यावन हज़ार एक सौ अस्सी, इक्यावन हज़ार साइडवेज ओपन होने की फुल्ली कोशिश करेगा मार्केट, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा। और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है गाइस, मैं इस सपोर्ट को लूँगा कि इक्यावन पचास हज़ार नौ सौ का अगर लेवल तोड़ दिया तो ही अपन डाउन साइड के लिए प्लान करेंगे, ये लेवल्स रहेंगे, ठीक है ना। जो नेगेटिव न्यूज़ है उसका अगर मार्केट में असर हुआ तो हम इन्हीं लेवल्स पर ट्रेड करेंगे गाइस, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और अप साइड के लिए सेम कल वाले लेवल्स रहेंगे। ओके, एंड मैं चाहता हूँ कि इसको यहाँ पे सिक्स हंड्रेड पे ले आऊँ और ये टू हंड्रेड ई एम ए का सामने की तरफ टारगेट दिख रहा है, और ये 500 का भी इंपॉर्टेंट लेवल है। ये लेवल्स रहेंगे आपके BANKNIFTY के अंदर। कल इसकी एक्सपायरी थी, मार्केट अपसाइड भागा भी था 500 पॉइंट एक साथ, डाउन आया अप गया, मतलब स्कैल्पिंग के लिए अच्छा मौका दिया था। इसी के साथ साथ देखेंगे इस बैंक को, आ, बैंक्स की बात करता हूँ तो HDFC बैंक भी वापस लास्ट कैंडल ने थोड़ा गेम चेंजिंग करवाया है। ICICI बैंक ने भी आ, पूरा साइडवेज क्लोजिंग दिया है। तो जब तक इस बॉक्स से बाहर नहीं निकलेगा हम कुछ प्लान नहीं करेंगे। बट ICICI और HDFC को ध्यान में ये रखिएगा कि अगर HDFC इस तरह से भागेगा, ICICI इस तरह से भागेगा तो मार्केट साइडवेज रहेगा। ICICI ऊपर भागेगा और HDFC भी ऊपर भागेगा तो मार्केट ऊपर भागेगा। दोनों बैंकें डाउन आएगी तो मार्केट डाउन होने के चांसेस रहेंगे। नौ बजे मैं आपके साथ लाइव हूँ, लाइव कोई भी मिस मत करना। आज मार्केट में थोड़ा बड़ा मूवमेंट हो सकता है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और नेगेटिव भी है। इंडिया को काफ़ी नुकसान हुआ है इस न्यूज़ को सुन के। जो बात करते हैं गाइस इम्पोर्टेंट जो मिड कैप NIFTY और फिन NIFTY के भाई इन दोनों का डाटा बुलिश क्यों नज़र आ रहे हैं, तो गाइस कहीं ना कहीं इनकी ओपनिंग के बाद भी मार्केट देखो सौ पॉइंट के ऊपर क्लोज हुआ है, तो इनका थोड़ा सा अपन देख सकते हैं अगर कुछ पॉजिटिव या नेगेटिव मूवमेंट रहता है तो अपने को यहाँ पे इन लेवल्स पे हम ट्रेड कर सकते हैं फिन NIFTY के अंदर। और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, याद रखिएगा फिन NIFTY में यहाँ पे बाइंग बहुत पावरफुल बाइंग है। ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा है इस बाइंग पच्चीस तेईस हज़ार पाँच सौ पे और तेईस हज़ार चार सौ पे फुल बाइंग है। और ये एक पावरफुल जो रेंज है कि यहाँ पे अगर मार्केट गिर जाता है तो भैया लॉन्ग के लिए पोजीशन नहीं बनाएंगे। इसके लिए गाइस तेईस हज़ार दो सौ का लेवल तोड़ेगा ना, तेईस हज़ार दो सौ का, तो ही अपन कंटिन्यू बेरिश जाएंगे। इसके अंदर पावरफुल यहाँ पे बाइंग नज़र आ रही है तेईस हज़ार दो सौ और तेईस हज़ार चार सौ के बीच में। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। बात करेंगे मिड कैप NIFTY की, तो मिड कैप NIFTY गाइस काफ़ी एक बुलिश था और कंटिन्यू पावरफुल रहा, रिजेक्शन नहीं लिया। Let's see कि एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही है गाइस, कि देखते हैं कि ये ट्रेंड लाइन तोड़ता है कि नहीं तोड़ता है। शाम को क्लोजिंग होते समय तो ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है, अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है, अगर ये फेक ब्रेकडाउन नहीं है तो मार्केट हल्का सा नेगेटिव भी ये ओपन हो सकता है मिड कैप NIFTY का। इन्हीं लेवल्स पे हम ट्रेड करेंगे तो मज़ा आने वाला है गाइस। आज का डे काफ़ी अल्टीमेट होने वाला है क्योंकि आज एक इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है तो मार्केट के ऊपर काफ़ी असरदार हो सकती है। ओके गाइस, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। लाइव स्ट्रीम कोई भी मिस मत करना। और लाइव यहाँ पे मैं एवरी डे आता हूँ नौ बजे, क्योंकि मॉर्निंग में एक मूड होता है लोगों का पैसा बनाने का, लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, पहली कैंडल में लोग ट्रैप हो जाते हैं। मैं चाहता हूँ उस ट्रैप से आपको बचाऊँ, इसलिए मैं आपके लिए नौ बजे फिक्स लाइव आता ही आता हूँ, चाहे कितना भी इंपॉर्टेंट बिजी हूँ कुछ भी हूँ, लेकिन नौ बजे लाइव आता हूँ। कल भी मैं साढ़े ग्यारह बजे तक लाइव था, उसके बाद मार्केट में कुछ मूवमेंट था नहीं, तो मैं जब तक मूवमेंट था मैं भी आपके लोगों के साथ लाइव था। Okay guys, thank you.